हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार पुनः स्वागत है आप सभी लोगों का अपने YouTube channel Avyan biology classes में। तो चलिए आज से हम लोग फिर से वीडियोज़ को कंटिन्यू करते हैं, बीच में कुछ डिलेट हो गया। तो हम लोग पढ़ रहे थे secondary growth इन प्लांट, पौधों में द्वितीयक वृद्धि कैसे होती है। तो स्टेम में हम लोग पढ़ चुके हैं कि तने में द्वितीयक वृद्धि कैसे होती है। अब हमें पढ़ना है जड़ में द्वितीयक वृद्धि कैसे होती है, और वो भी द्वितीयक जड़ में, सेकेंडरी रूट में। तो जैसे आपने स्टेम में पढ़ा था कि दो टाइप के cambium बनते हैं, एक वैस्कुलर cambium बनता है और दूसरा cork cambium बनता है, और दोनों की वजह से secondary growth होती है। सेम वही चीज़ें यहाँ पर भी हमें पढ़नी है। यहाँ पर वैस्कुलर cambium कैसे बनते हैं और cork cambium कैसे बनते हैं जड़ में, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिटेल से स्टडी करेंगे। चलिए देखते हैं। पहला है formation and activity of vascular cambium. यहाँ पर वैस्कुलर cambium कैसे बनता है और कैसे एक्टिव होता है। देखिए लिखा है in dicot root the vascular bundles are arrange in a radial manner. इसका मतलब है कि जड़ों में जो वैस्कुलर बंडल्स होते हैं वो रेडियल मैनर में, मतलब त्रिज्याओं में व्यवस्थित होते हैं। यहाँ पर जाइलम अलग त्रिज्या पर होता है और phloem अलग त्रिज्या पर होता है। अभी आपको हम फिगर के माध्यम से इसको दिखा देते हैं। फिर आगे लिखा है कि the xylem and phloem are distinct from each other in separate patches, मतलब अलग अलग पैकेट्स के रूप में ये अलग होते हैं एक दूसरे से। जाइलम का पैकेट अलग होता है, phloem का अलग होता है। इसके पहले जब आपने स्टेम पढ़ा था तो वहाँ पर आपने पढ़ा था कि जाइलम और phloem एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अब वहाँ पर दो कंडीशन थी, ओपन और क्लोज टाइप का मामला था। अगर ओपन टाइप का था तो जाइलम और phloem के बीच में cambium होता था, अगर क्लोज टाइप पाया जाता है तो जाइलम और phloem के बीच में cambium नहीं होता था। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अलग अलग पैसेज में व्यवस्थित होते हैं जाइलम और phloem, और यहाँ का जो जाइलम होता है वो एक्सार्च टाइप का होता है। वहाँ पर जाइलम कैसे होते हैं, वहाँ का जाइलम इंडार्च टाइप का होता है। तो चलिए अभी एक्सार्च और इंडार्च भी आपको फिगर के माध्यम से ही समझा देते हैं कि एक्सार्च क्या होता है और इंडार्च क्या होता है। चलिए पहले पॉइंट को यहाँ से देखते चलते हैं। फिर लिखा है conjunctive tissue becomes meristematic below the phloem, मतलब phloem के नीचे का जो कंजक्टिव टिश्यू है वो मेरिस्टेमेटिक हो जाता है। And form separate curved strip of vascular cambium, मतलब कि वैस्कुलर cambium की कर्व पत्तियां बना लेता है, इस तरीके से कर्व पत्तियां पट्टियां बना लेता है। इसके बाद फिर आगे लिखा है यहाँ पे कि now the cells of pericycle lying opposite to the protoxylem also becomes meristematic to form additional strip of cambium. इसका मतलब है कि यहाँ पर जो pericycle के नीचे की कोशिकाएं होती हैं वो cambium का अवशेष पार्ट बनाने के लिए मेरिस्टेमेटिक या विभज्योतक हो जाती हैं। इस प्रकार से यहाँ पर एक कंप्लीट cambium रिंग बनकर तैयार हो जाती है। लेकिन ये जो रिंग बनती है वो कैसी बनती है, ये लहरदार रिंग बनती है। ठीक है, ये रिंग कैसी बनती है, लहरदार रिंग बनती है। तो चलिए पहले इसको थोड़ा सा फिगर के माध्यम से हम समझते हैं। यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर देखिए ये फ्लोएम है, ये फ्लोएम है और ये जाइलम है, फिर ये फ्लोएम है, फिर ये जाइलम है। तो यहाँ पर देखिए फ्लोएम एक त्रिज्या पर है और जो जाइलम है ये अलग अलग त्रिज्याओं पर है। तो वही चीज़ यहाँ पर आपको बताया था कि जाइलम और फ्लोएम एक दूसरे से जुड़े नहीं होते हैं, बल्कि अलग अलग त्रिज्याओं पर व्यवस्थित होते हैं। ये जड़ के केस में होता है। तने में क्या होता है कि तने में आपने देखा था वैस्कुलर बंडल्स ऐसे बनते थे, यहाँ पर नीचे जाइलम होता था, ऊपर फ्लोएम होता था, ये दोनों जुड़े होते थे। बीच में अगर ओपन टाइप है तो cambium होता था, अगर क्लोज टाइप है तो cambium नहीं होता था। तो यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम एक ही त्रिज्या पर होते थे और वो एक दूसरे से जुड़े होते थे। कहाँ, स्टेम में। लेकिन जड़ में क्या होता है, रूट में क्या होता है कि फ्लोएम अलग होता है, फिर जाइलम अलग होता है, फिर फ्लोएम अलग होता है, जाइलम अलग होता है। तो इस प्रकार का जो कंडीशन होता है उसे हम कहते हैं रेडियल अरेंजमेंट, मतलब यहाँ पर अलग अलग त्रिज्याओं में व्यवस्था पाई जाती है। एक चीज़ अभी आपने और पढ़ा था कि जो जड़ों में जाइलम होता है वो एक्सार्च टाइप का होता है। एक्सार्च टाइप का होने का मतलब है कि जो प्रोटोजाइलम होते हैं, मीन्स जो छोटे वाले जाइलम होते हैं, ये बाहर की तरफ होते हैं, और जो बड़े वाले जाइलम होते हैं, मेटाजाइलम होते हैं, ये अंदर की तरफ होते हैं। ये चीज़ जड़ में देखने को मिलती है। क्वेश्चन बहुत बनता है कि जड़ों में किस प्रकार का जाइलम पाया जाता है, तो एक्सार्च कंडीशन होती है। एक्सार्च का मतलब है कि छोटे वाले जाइलम पेरिफेरल साइड में होते हैं, आउटर साइड में होते हैं, और जो बड़े वाले मेटाजाइलम होते हैं वो सेंट्रल पोजीशन की तरफ होते हैं, अंदर की तरफ पाए जाते हैं। जबकि तने में ठीक इसी का उल्टा पाया जाता है, वहाँ पर इंडार्च कंडीशन होती है। वहाँ पर जो छोटे वाले जाइलम होते हैं वो अंदर की तरफ होते हैं और जो बड़े वाले जाइलम होते हैं वो बाहर की तरफ व्यवस्थित होते हैं। तो उम्मीद है आपको एक्सार्च और इंडार्च समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन अगर बनेगा कि एक्सार्च जाइलम कहाँ पाया जाता है तो ये रूट में देखने को मिलता है, और अगर पूछा जाएगा इंडार्च जाइलम कहाँ पाया जाता है तो ये हमें स्टेम में देखने को मिलता है।
तो देखिए वही चीज़ें वहाँ पर लिखी गई थी कि सबसे पहले जो phloem के नीचे का एक कंजक्टिव टिश्यू है ये मेरिस्टेमेटिक हो जाता है, विभज्योतक हो जाता है। यहाँ पर देखिए इस फिगर में ये बना हुआ है, यहाँ पर ये भी phloem है तो इसके भी नीचे का जो कंजक्टिव टिश्यू है ये विभज्योतक हो जाएगा। इस phloem के नीचे भी ये मेरिस्टेमेटिक हो जाएगा और इस phloem के नीचे भी। तो यहाँ पर देखिए cambium की पट्टियाँ बन रही हैं और ये जो पट्टियाँ बन रही हैं ये कैसी हैं, कर्व्ड है, मुड़ी हुई दिख रही हैं, चंद्रमा के आकार की आपको दिख रही हैं। अभी ये पट्टी पूरी नहीं हुई है। इसके बाद क्या होगा कि जो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये लेयर जो देख रहे हैं ये pericycle है, ठीक है। यहाँ पर ये लिखा गया है, थोड़ा सा साफ कम आया है फिगर, तो ये pericycle है। अब pericycle के नीचे यहाँ पर देखिए ये पट्टी तो यहाँ तक चली गई, ये पट्टी भी यहाँ तक चली गई, लेकिन ये कंप्लीट नहीं है। तो pericycle का जो नीचे की कोशिका है, जो लेयर है, जो कि प्रोटोजाइलम के ठीक सामने है, वो मेरिस्टेमेटिक वो भी हो जाएगा। और यहाँ पर ये भी देखिए जो रेड कलर में आपको दिख रही है हल्का हल्का, ये भी यहाँ पर मेरिस्टेमेटिक हो जाता है और ये cambium का निर्माण करने लगता है। बाद में ये सभी पट्टियाँ आपस में जुड़ जाती हैं इस प्रकार से, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक जो cambium की रिंग है वो एक लहरदार रिंग तैयार होती है इस प्रकार से देखिए। अब इसमें दो तरीके का cambium बना है। ये जो cambium है, एक मिनट, हाँ, ये जो cambium है ये phloem के नीचे की कोशिकाओं से बना है और ये जो cambium है ये आपका pericycle की कोशिकाओं से बना है। तो कुछ यहाँ पर cambium phloem के नीचे के कंजक्टिव टिश्यू से बनता है और कुछ cambium यहाँ पर जो है वो किससे बनता है, pericycle की कोशिकाओं से बनता है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि जो भी दोनों टाइप के cambium बने हैं ये ओरिजिन में सेकेंडरी होते हैं, द्वितीयक होते हैं। जबकि जब आपने स्टेम पढ़ा था तो स्टेम में दो टाइप के cambium आपने देखे थे। चलिए यहीं पर चीज़ों को कंफर्म करते चलिए। जैसे यहाँ पर देखिए वैस्कुलर बंडल्स आपने स्टेम में जब पढ़ा था तो एक cambium तो वैस्कुलर बंडल में पहले से मौजूद था जाइलम और phloem के बीच में, जो कि ओरिजिन में प्राइमरी था, पहले से मौजूद था। जो बाद में cambium यहाँ पर बना था वो सेकेंडरी cambium बना था। तो यहाँ देखिए तने में क्या होता है कि तने के cambium की रिंग में प्राइमरी cambium और सेकेंडरी cambium दोनों मौजूद होता है, लेकिन जड़ का जो cambium रिंग बनता है ये टोटली सेकेंडरी ओरिजिन में होता है cambium.
जो ओरिजिन में cambium नेचर होता है ये सेकेंडरी ही होता है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो जड़ में हमारा cambium पाया जाता है ये ओरिजिन में कैसा होता है, तो ये केवल और केवल सेकेंडरी ही होता है। जबकि स्टेम में जो cambium होता है वो ओरिजिन में प्राइमरी भी होता है और सेकेंडरी भी होता है, दोनों के मिलने से वहाँ पर कैम्बियल रिंग बनती है। तो यहाँ पर देखिए ये जो हमारा कैम्बियल रिंग बनी है ये लहरदार बनी है इस तरीके से। अब बाद में होता क्या है कि जो phloem के नीचे की यहाँ पर cambium है ये शुरुआत में अंदर की तरफ डिवाइड कर करके, एक मिनट, हाँ, शुरुआत में ये अंदर ही डिवाइड कर करके पहले ढेर सारे जाइलम बना देता है phloem के नीचे। जो यहाँ पर प्राइमरी phloem है इसके नीचे ढेर सारे सेकेंडरी जाइलम बना देता है। यहाँ पर देखिए ये सब जो बना गया है इस प्रकार से, तो इससे ये जो cambium की रिंग हमारी तिरछी थी, यहाँ पर लहरदार बनी थी, अब ये cambium की रिंग हमारी सीधी बन जाती है। तो cambium ये शुरुआती अवस्था में अंदर की तरफ केवल सेकेंडरी जाइलम ही बनाता है, जिससे कि हमारी cambium रिंग सीधी और गोल हो जाती है। इसके बाद बाकी की पूरी की पूरी प्रक्रिया बिल्कुल जस्ट लाइक स्टेम है। अब ये cambium अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम और बाहर की तरफ सेकेंडरी phloem बनाती हुई चली जाती है। और जब एक क्लाइमेक्स स्टेज आ जाता है, लगता है कि अब बहुत ज़्यादा हो रहा है, सेकेंडरी जाइलम सबको सत्यानाश करते हुए जा रहा है, तो ठीक उसी समय इसमें उत्पन्न हो जाता है यहाँ पर देखिए cork cambium. तो वहाँ यहाँ पे cork cambium की उत्पत्ति में भी थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ जो cork cambium बनता है वो pericycle की कोशिकाओं से ही बनता है। यहाँ पर देखिए pericycle से आपका वैस्कुलर cambium भी बन रहा है और pericycle की कोशिकाओं से ही cork cambium भी बनता है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर ये है, तो pericycle cell divide to form the cork cambium. बाहर की तरफ ये डेड cork बना लेता है और अंदर की तरफ ये secondary cortex बना लेता है। ठीक है, तो बिल्कुल सेम जैसे आपको तने में पढ़ाया गया था वही चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा। बस केवल अंतर क्या है कि तने में जो cork cambium बनता था वो कॉर्टेक्स से बनता था और जड़ में जो यहाँ पर cork cambium बनता वो pericycle की कोशिकाओं से बनता था। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रूट्स में जो cork cambium बनता है वो उसकी ओरिजिन कहाँ से होती है, तो वो pericycle के आउटर वाले पोर्शन से बनने लगता है, मतलब बाहर की तरफ, और अंदर की तरफ तो ये वैस्कुलर cambium बनाता ही है थोड़ा सा पोर्शन इसका। तो इस प्रकार से आज हमने देखा कि जड़ों में द्वितीयक वृद्धि या secondary growth कैसे होती है, जिसकी वजह से पौधों की जड़ें भी मोटी होती हुई चली जाती हैं। अब देखिए कुछ फिगर हमने यहाँ पर लगाया हुआ है आपका secondary growth से संबंधित, तो ये कुछ है नहीं, बिल्कुल सेम वही चीज़ें हैं कि शुरुआत में ये देखिए लहरदार यहाँ पर cambium बनता है। बाद में ये cambium की रिंग यहाँ पर देख रहे हैं कि सीधी हो जाती है, फिर अंदर की तरफ ढेर सारे xylem और बाहर की तरफ ढेर सारे phloem बनाएगा। और यहाँ पर जब cork cambium यहाँ पर बन जाएगा तो ये बाहर की तरफ cork बना देगा और अंदर की तरफ ये जो है आपका phelloderm या जिसे आप cortex बोल सकते हैं वो आपका बना देगा, secondary cortex बना देगा। तो इस प्रकार से रूट में भी secondary growth समाप्त हुआ। यहाँ कुछ डिफरेंसेज हैं जिनको हम कवर करने की कोशिश करेंगे कि अंतर इनमें क्या है। जैसे पूछा जाएगा कि जड़ और तने के स्ट्रक्चर में क्या डिफरेंस होता है, sap wood और heart wood में क्या अंतर होता है। तो ये ढेर सारे वैसे हमने पढ़ाते हुए इन सब चीज़ों को कवर कर दिया है, फिर भी कोशिश करेंगे कि यहाँ से कॉन्सेप्ट आपके क्लियर एक बार फिर से हो जाए। तो इसके बाद हम लोग वीडियो में अगला वीडियो जो हम लोग लेंगे उसमें केवल एक चीज़ें और पढ़ना है हमें, एनामलस स्ट्रक्चर, मतलब कि कुछ एनामलिटीज पाई जाती हैं उन्हीं के बारे में हम लोग पढ़ लेंगे। Anomalous secondary growth in plant, वहाँ से भी क्वेश्चन एक दो बन जाते हैं। इसके बाद ये चैप्टर हमारा समाप्त हो जाएगा। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर रिप्रोडक्शन इन एंजियोस्पर्म, जो हमारा एंजियोस्पर्म प्लांट है उनमें रिप्रोडक्शन की बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। धन्यवाद।